देखिए ये एक ले आए हैं puramate का eggless cooker cake mix vanilla और ये eggless cooker cake mix chocolate. तो इससे डायरेक्टली हम लोग बना देंगे चॉकलेट मिक्स है केक मिक्स एंड मैं उसको आज ये ट्राई करके फिर आपको फाइनल लुक उसका दिखाऊँगी। इसमें सिक्स स्लाइसेस बनते हैं, दोनों में ही सिक्स स्लाइसेस बनते हैं गाइस। उसको बहुत सिंपल है, इस इसमें डायरेक्शन दिया हुआ है। तो फिर गाइस यस इसका कॉस्ट हंड्रेड है। ऑलरेडी था पहले, वो एक्सपायर हो चुका था गाइस। तो ये अभी आज ये मैं बना के आपको फाइनल रिव्यू उसका शो करूँगी गाइस। काफ़ी अच्छा दिख रहा है इसका पैकिंग पैकेजिंग। ओके गाइस, ये बना के मैं फाइनल लुक उसका दिखाऊँगी आपको। स्टे ट्यून। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है गाइस, मन करे अभी बना के खा लूँ। टिल then bye guys. तो हेलो गाइस, अभी मेरे हस्बैंड ये फिर से आज तो एंटायर डे में उनका सरप्राइज़ ही चल रहा है। तो अभी इवनिंग में ये केक बना रहे हैं। मैं आपको बोली थी ना ये कुकर केक मिक्स आज चॉकलेट फ्लेवर का बना रहे हैं गाइस। अभी हम लोग कुकर में ही बनाएंगे, तो ऑफ कोर्स उसको भी प्री हीट कर चुके हैं दस मिनट तक। उसमें बेस में वाटर ऐड करके उसके स्टैंड के ऊपर ये केक टिन रख दिए हैं गाइस। एंड uh, उसके बाद ये भी उसका बैटर जो भी है कुछ भी नहीं करना, simple two tablespoon refined oil लेना है और वो कुकर मिक्स लेना है। उसको सिंपल हम लोग उसको अच्छे से स्टर कर लेंगे, ऐसे थोड़ा सा डैप डैप कर देंगे ताकि कोई एयर बबल ना हो। फिर उसको फिर थोड़ा सा बटर पेपर में थोड़ा सा हम लोग ऑयल स्प्रे करके अच्छे से उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे गाइस। तो ये ज़्यादा ही मतलब लग रहा है जैसे फ्लफ़ी ही बनेगा, अच्छा बनेगा। और उसका टेक्सचर भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग था गाइस, सीरियसली सिक्स स्लाइसेस बनते हैं। एंड uh, बस उसमें थोड़ा सा हम लोग गार्निश कर लेंगे कुछ you know tutti frutti के चेरीज एंड ऑल, और ज़्यादा कुछ भी नहीं। और व्हिप्ड क्रीम वो भी था, बट हाँ हम लोग उसको यूज़ नहीं किए, सिंपल वो तो ऑलरेडी रेडीमेड कुछ भी करना नहीं पड़ता है। उसका जो नेचुरल फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है गाइस। ये तो चॉकलेट फ्लेवर की है, फिर और, और कभी हम लोग वनीला फ्लेवर का यूज़ कर लेंगे। तो कुकर अभी प्री हीट हो चुका है दस मिनट तक। उसके बाद हम लोग इसको भी थोड़ा सा रेस्ट करने देंगे फॉर अ मिनट और टू, ताकि थोड़ा बबल उसमें एस्केप कर सके। एंड uh, कुछ भी ऐड करना नहीं है, सिंपल उसका कंटेंट को ट्रांसफ़र करना है ऑयल में। थोड़ा सा थिक बैटर बनने तक उसका थोड़ा सा वाटर ऐड करके हम लोग उसको अच्छे से मतलब मिला लेंगे। देखिए गाइस कितना कलरफुल अमेजिंग टूटी फ्रूटी है।
उसको थोड़ा सा लेयरिंग करके लगा देंगे, फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा हम लोग लगा सकते हैं होने के बाद। आ, ऐसे कलरफुल थोड़ा green, yellow, orange, black tutti frutti add कर रहे हैं और थोड़ा सा चेरी ऐड कर देंगे। बस वो twenty to twenty five minutes से बन जाएगा। बनने के बाद ऊपर उसके बाद भी थोड़ा सा हम लोग चेरी ऐड कर देंगे, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और उसका फाइनल लुक भी गाइज सीरियसली बहुत ज़्यादा अमेजिंग था and trust me it was very fluffy, it was very tasty also. जैसे चोको लावा केक होता है ना गाइज एकदम से वैसे ही चॉकलेटी और उसका जो रिची टेक्सचर था अमेजिंग था, सीरियसली do try it. और बहुत जल्दी बन जाता है, कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना होता है। एंड सबसे अच्छा है ये eggless भी है। आ, कुछ ऐसे मतलब एक का एक स्मेल आता है ना, एक ओडर आता है, तो वो भी नहीं होगा। It's very nice tasty. और एक्स्ट्रा कुछ भी हमको एक्स्ट्रा मतलब मैदा वो सब कुछ ऐड करना नहीं होगा, सिर्फ सिर्फ उसका कंटेंट में थोड़ा सा table spoon two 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 table spoon oil डाल के हम लोग बना देंगे। गाइस देखिए अभी सब कुछ हम लोग उसके ऊपर टॉपिंग्स ऐड कर दिए हैं। एंड uh, अभी उसको ट्वेंटी मिनट्स के बाद थोड़ा सा हम लोग टूथपिक पे चेक करके देख लेंगे। देन हम लोग उसको फाइनली मैं आपको दिखाऊंगी गाइस, शेयर करूंगी बनने के बाद। स्टे ट्यून और आप भी कमेंट करिए अगर आप भी इसको बनाते हो, मतलब ये इजी है या फिर जो हम लोग नो स्टेप बाय स्टेप जो बनाते हैं वो इजी है। देखिए गाइस ये फाइनली इसको वो लेयर अभी क्रैक हो गया, इंडिकेट्स ये कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। उसको हम लोग ट्रांसफ़र कर लेंगे एक प्लेट में and this is a final look guys. देखिए बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। उसके ऊपर थोड़ा सा मैं चेरीज़ और ऐड कर दी हूँ और टूटी फ्रूटी को साइड साइड में ऐसे टॉपिंग्स के टॉपिंग्स जैसा बस सजा दी उसको। देखिए गाइस मैं कट करके आपको दिखाती हूँ, बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी और देखिए पूरा स्पॉन्जी हो गया गाइस, it's really amazing. उसका richy texture, just love it, it's very nice. उसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा मीठा भी नहीं है एकदम से, मतलब you know बहुत अच्छा लगता है टेस्ट भी। To try it guys, it's amazing. And don't forget to subscribe my channel and don't forget to press the bell icon. Bye guys.